श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, हर हर महादेव। आप सभी को पता ही है कि सावन का पवित्र महीना चल रहा है और देवाधिदेव महादेव की कृपा सदैव आप सभी पर बनी रहे। महादेव आपकी हर एक मनोकामना को पूरी करे, ये मैं महादेव जी से प्रार्थना करती हूँ। अगर आपके जीवन में कोई मनोकामना है जो पूरी नहीं हो रही है, चाहे वो आपको धन से संबंधित हो, चाहे व्यापार से संबंधित हो, चाहे आपके घर में कलेश हो रहा हो, अगर आपकी कोई मनोकामना है जो देवाधिदेव महादेव आपकी नहीं सुन रहे हैं तो मात्र एक छोटा सा उपाय आपको करना होगा। एक चुटकी हल्दी वाला उपाय मात्र डालते ही आपकी सारी मनोकामना ज़रूर पूरी होगी। पूज्य गुरु जी की कथा से सुनकर अच्छे से इस उपाय को समझाने की कोशिश करूंगी। आपको छोटा सा उपाय करना है, हरि हर महादेव वाला उपाय। इस नाम में दोनों है, श्री हरि विष्णु जी भी है और हर हर महादेव भी है। तो बात करते हैं उपाय की। ये उपाय उन लोगों को करना है अगर आपके जीवन में बहुत कष्ट है, बहुत सारी तकलीफ़ें हैं जो दूर होने का नाम ही नहीं ले रही, या आपके घर में माता लक्ष्मी जी का वास नहीं है, व्यापार अच्छे से नहीं चलता है, तो छोटा सा उपाय करना है। इससे आपके जीवन के सारे कष्ट दूर होंगे, तकलीफ़ें दूर होगी और धन की समस्या भी आपकी दूर होगी। इस उपाय के लिए आपको सबसे पहले लेना होगा एक लोटा शुद्ध जल। इसके बाद लेना होगा आपको एक चुटकी हल्दी। इन दोनों चीज़ों को लेकर आपको पहुंच जाना है आंवले के वृक्ष के पास। जब आंवले के वृक्ष के पास आप पहुंचेंगे तो सबसे पहले एक चुटकी हल्दी आंवले के वृक्ष की जड़ में आपको समर्पित करनी है। हरि हर महादेव का नाम लेकर, किसका नाम? हरि हर महादेव का नाम लेकर एक चुटकी हल्दी आपको समर्पित कर देनी है। एक चुटकी हल्दी समर्पित कर देने के बाद आपको एक लोटा जो जल आप लेकर गए हैं वो शुद्ध जल आपको हरि हर महादेव का नाम लेकर वहीं पर आपको समर्पित कर देना है जहां पर आपने हल्दी समर्पित की है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का स्मरण करते हुए आंवले के वृक्ष के पास खड़े होकर वहीं पर आपको अपना नाम और गोत्र बोलकर आपकी जो भी परेशानी है आपको महादेव जी से कह देनी है। प्रार्थना करने के बाद जहां आपने हल्दी और जल समर्पित किया है वहीं से थोड़ी सी मिट्टी आपको उठा लेना है और उठाकर आपको अपने घर लेकर आ जाना है और उस मिट्टी को आपको अपने पूरे घर में छिड़क देना है। इस उपाय से माता लक्ष्मी जी का वास आपके घर में होता है और आपके पितरों को भी इससे शांति मिलती है। ये उपाय बहुत ही अचूक है, इस उपाय को ज़रूर करिएगा। हर हर महादेव, जय श्री महाकाल।